Collector कार्यालय में प्रत्येक मंगलवार को दिव्यांगों की विशेष सुनवाई का सिलसिला लगातार जारी है। इसी मंगलवार को भी कलेक्टर आशीष सिंह ने दिव्यांगजन की अलग से सुनवाई कर उनकी समस्याओं का मौके पर ही निराकरण करने का प्रयास किया। सामान्य जन सुनवाई में भी कई अलग अलग प्रकार की शिकायतें आई, कुछ का मौके पर ही निराकरण हुआ, जबकि कुछ के निराकरण के लिए संबंधित अधिकारियों को निर्देश दिए गए। देखिए ये खास रिपोर्ट।
मंगलवार को कलेक्टर कार्यालय में संपन्न हुई जन सुनवाई में नागरिकों की समस्याएं सुनी और उनका यथासंभव मौके पर ही निराकरण किया गया। कलेक्टर आशीष सिंह ने अनेक जरूरतमंदों को इलाज, स्कूल फीस तथा सिलाई मशीन के लिए तात्कालिक सहायता रेड क्रॉस से स्वीकृत की। जन सुनवाई में अन्य अधिकारियों ने भी नागरिकों की समस्याएं सुनकर उनका निराकरण किया। ऐसे आवेदन जिनका मौके पर निराकरण नहीं हुआ, उनके निराकरण के लिए समय सीमा तय की गई।
देखिए, आज जनसुनवाई में सभी प्रकार के मामले आए हैं और जितने भी विभागों से संबंधित मामले थे उनमें मौके पर ही कई सारों में निराकरण करने के प्रयास किए गए हैं। सभी को सीएम हेल्पलाइन में भी मार्क किया गया है और इसके साथ साथ कुछ को जो अति आवश्यक लग रहे थे और ऐसा लग रहा था कि काफ़ी दिनों से वो पेंडिंग है, उनको टीएल में भी मार्क किया गया है। इसके साथ साथ कुछ जो आर्थिक सहायता से संबंधित प्रकरण थे उनमें कुछ में सिलाई मशीन या फिर कुछ शिक्षा या स्वास्थ्य के लिए सहायता भी रेड क्रॉस के माध्यम से उपलब्ध कराई गई है।
दिव्यांगजन की विशेष सुनवाई की गई। खुलसुम और प्रज्ञा वर्मा ने स्वरोजगार से जुड़ने के लिए सिलाई मशीन की मांग की। प्रज्ञा 12वीं कक्षा उत्तीर्ण है, फिलहाल फैशन डिजाइनिंग का कोर्स कर रही है, लेकिन सिलाई मशीन नहीं होने से प्रैक्टिस नहीं कर पा रही है। कलेक्टर ने रोजगार के लिए तुरंत ही सिलाई मशीन स्वीकृत की। कलेक्टर के मुताबिक 20 फरवरी को दिव्यांगों के लिए रोजगार मेले का आयोजन भी किया जा रहा है।
और देखिए, जो 20 तारीख को हम अक्सर देखा गया है कि जनसुनवाई में या अन्य माध्यमों में भी अनेक दिव्यांग रोजगार के लिए, स्वरोजगार के लिए आते हैं। इसके लिए 20 तारीख को एक बड़े पैमाने पर हम लोग स्वरोजगार और रोजगार मेला मात्र दिव्यांगों के लिए लगा रहे हैं। हम लोग कई सारी कंपनियों से बात कर रहे हैं, कई सारे विभागों का स्वरोजगार जो स्कीम चलते हैं उनसे उनको जोड़ने का काम कर रहे हैं। जितने भी दिव्यांग पहले टाई अप हो जाएंगे उनको रोजगार दिलाया जाएगा 20 तारीख को, और बाकी लोग जो बच जाएंगे उनका रजिस्ट्रेशन किया जाएगा जिससे कि भविष्य में उनको रोजगार दिलाया जा सके।
जनसुनवाई में अधिकांश प्रकरण संपत्ति विवाद, घरेलू विवाद के थे। इनके निराकरण की समय सीमा तय कर अधिकारियों को सकारात्मक निराकरण के निर्देश दिए गए। Bureau report, MP news, Indore.